hello mere pyare dosto, तो यार कैसे हैं आप सभी दोस्तों। आज के इस वीडियो में हम जाने वाले हैं secret army base camp पर। यार वहां से हम लोग एक पुलिस की बहुत ही गजब की गड्डी है स्वेट, उसको ढूंढ कर लाने वाले हैं और उसको आज हम अपने सिटी में चलाएंगे और उसको आज बेच कर भी देखने वाले हैं कि वह कितने डॉलर की बिकेगी। तो यार आज के इस वीडियो में यह मिशन बड़ा ही खतरनाक है। तो यार अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो यार जल्दी जल्दी से वीडियो के नीचे जो लाल अक्षरों में सब्सक्राइब लिखा हो रहा है उस पर क्लिक कर दीजिए और साथ में घंटी वाला बटन भी दबा दीजिए। यार चलो मिशन पर जाने से पहले अपने कुछ दोस्तों को शाउट आउट दे देते हैं। दोस्तों हमारा पहला शाउट आउट जाता है सुनील थ्रोट को, और हमारा दूसरा शाउट आउट जाता है जीतू कुशवाहा जी को, और हमारा तीसरा शाउट आउट जाता है हीरोइक गेमर को, यह हमारे बहुत ही प्यारे भैया हैं। और हमारा चौथा शाउट जा, जाता है सुख गेमिंग को, यह मात्र बारह साल के हैं। तो हमारा पांचवा शाउट आउट जाता है संगीता अग्रवाल जी को। तो नेक्स्ट हमारा जो शाउट आउट है वह जाता है डिजिटल नाइट गेमिंग को, यह भी मात्र बारह साल के हैं। और हमारा अगला शाउट आउट है रितिका तिवारी जी के लिए। तो हमारा अगला शाउट आउट जाता है गुरमानदीप सिंह के लिए। और हमारा अगला शाउट आउट जाता है हैकर शॉट प्रो आउट को, यह बहुत ही प्यारे हमारे भैया हैं। और हमारा अगला शाउट जाता है निरसाल सिंगड़े को। और हमारा अगला शाउट आउट जाता है कान्हा जी को, यार इन्होंने शाउट आउट की जगह शॉर्ट आउट लिख दिया है। और हमारा अगला शाउट आउट जाता है महेश मेवाड़ा को। तो हमारी आज की शाउट आउट की लिस्ट पूरी हो चुकी है। दोस्तों अगर आप लोग भी चाहते हैं कि हम अपने वीडियो में आप लोगों का नाम लें तो यार चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन करो और वीडियो के नीचे प्यारा सा शाउट आउट ज़रूर लिखो, हम अगले वीडियो में आप लोगों का नाम ज़रूर लेंगे। तो यार चलो हम जल्दी जल्दी से अपनी उस सीक्रेट लोकेशन पर पहुंच ही चुके हैं। शाउट आउट के चक्कर में हम अपनी लोकेशन के बहुत ज़्यादा नज़दीक आ चुके हैं और आज हम अपनी लोकेशन पर जाकर यार बहुत हंगामा मचाने वाले हैं, क्योंकि यार एरिया इक्यावन में घुसने पर ही पुलिस तुरंत एक्टिवेट हो जाती है और वहां पर फिर पुलिस ऐसे पीछे पड़ जाती है जैसे भूखा शेर किसी हिरण के पीछे पड़ जाता है। तो जल्दी जल्दी से अपनी उस सीक्रेट एरिया इक्यावन जगह पर पहुंच लेते हैं और हमने अपनी गड्डी को फुल स्पीड से चला दिया है। एक सौ पैंसठ किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हमारी गड्डी चल रही है। तो दोस्तों यहाँ पर एक साइन बोर्ड लगा है, तो पहले साइन बोर्ड पर देख लेते हैं कि यहाँ पर क्या-क्या चीज़ें लिखी हुई हैं। यार यह बहुत ही हमारे dude theft wars सिटी की बहुत ही सीक्रेट जगह है। तो इस एरिया इक्यावन पर यहाँ पर क्या बोर्ड लगा है, तो यार यहाँ पर घुसने की तगड़ी सजा है, यानी एक लाख डीबी का पनिशमेंट भी है। तो यार हम इस चीज़ से यार नहीं डरने वाले, हम आज इस एरिया इक्यावन में घुसकर ही रहेंगे। तो जल्दी जल्दी से अपने एरिया इक्यावन में जाते हैं। दोस्तों एरिया इक्यावन के बारे में आप लोगों को बता दूं, यहाँ पर तरह तरह के वाहन हैं, तरह तरह की गाड़ियाँ खड़ी हैं जिनको आप लोग यार यहाँ से चुरा सकते हैं। तो मगर यहाँ से चुराना बहुत ही खतरनाक है, क्योंकि यहाँ पर पुलिस एकदम से फाइव स्टार लेवल पर एक्टिवेट हो जाती है। तो चलो अपनी गड्डी को यहीं छोड़ते हैं और अब देखते हैं क्या होता है। तो यार पुलिस अभी तक एक्टिवेट नहीं हुई यार, यानी कि यहाँ की पुलिस इतनी चौकन्नी नहीं है। तो हम एरिया इक्यावन के अंदर भी आ गए हैं, तो अभी भी पुलिस का कोई मूवमेंट हमको दिखाई नहीं दे रहा। तो चलो अब थोड़ा सा और अंदर चलते हैं और देखते हैं पुलिस का क्या मूवमेंट होता है। तो पहले यहाँ पर गाड़ियों के ऊपर बम फोड़ कर देखते हैं कि पुलिस अभी भी एक्टिवेट होती है या नहीं। तो यार आप लोग देख सकते हैं पुलिस का एक स्टार हमको लग चुका है, मगर इस एरिया 51 के अंदर घुसते ही पुलिस के पाँच स्टार लगते हैं। तो हमको बम फोड़ने के लिए एक स्टार मिला है। तो अब जल्दी जल्दी से अपने और भी बम इस एरिया 51 में फोड़ देते हैं और देखते हैं कि क्या होता है, पुलिस हमारे ऊपर एक्टिवेट होती है नहीं। तो यार यहाँ पर हम ही, हमारे जैक भैया ही पटक गए और हमारे जैक भैया के ऊपर ही एक बम आकर गिर गया। तो कोई नहीं, हमारे जैक भैया तो फिर से ज़िंदा हो जाएंगे। और अब चलते हैं इस एरिया 51 के अंदर और अपनी सीक्रेट गड्डी को ढूंढ लेते हैं। तो हम आज यहाँ से कौन सी गड्डी को ले जाने वाले हैं? तो हम आज यहाँ से ले जाने वाले हैं पुलिस की स्वैट गड्डी को। तो यार हमको स्वैट गड्डी अभी भी दिखाई नहीं दे रही है, तो पहले इस गड्डी में बैठ लेते हैं, वरना पुलिस हमको ही मार डालेगी। तो जल्दी जल्दी से अपनी स्वैट गड्डी को ढूंढते हैं और फिर उसको आज यहाँ से लेकर जाएंगे और फिर हम उसको आज बहुत ही तगड़ा बेचने वाले हैं। तो चलो जल्दी जल्दी से अपनी स्वेट गड्डी को देख लेते हैं। तो यार हमको अपनी स्वेट गड्डी अभी भी दिखाई नहीं दे रही है। तो दोस्तों चलो कोई नहीं, हम एरिया 51 के बाहर भी निकल कर देखते हैं कि हमारी स्वेट गड्डी है या नहीं। तो पहले अंदर ही देख लेते हैं, बाहर बाद में निकल लेंगे। तो जल्दी जल्दी से इस एरिया 51 का चक्कर लगाते हैं और देखते हैं हमारी पुलिस की स्वेट गड्डी कहाँ खड़ी है। तो यार हमको अभी भी स्वेट गड्डी दिखाई नहीं दे रही, लगता है आज स्वेट गड्डी वाले छुट्टी पर चले गए हैं। तो हमने इन पुलिस वालों को भी यहाँ पर निपटा दिया है। तो अब ये एरिया 51 के बाहर देखते हैं कि पुलिस की स्वेट गड्डी कहीं एरिया 51 के बाहर तो नहीं खड़ी है। अगर एरिया 51 के बाहर खड़ी मिल गई तो उसको वहीं से चुरा लेंगे और उसको वहीं से बेच डालेंगे ले जाकर अपनी कार शॉप पर। तो जल्दी जल्दी से देख लेते हैं इस एरिया 51 के बाहर तो नहीं पुलिस की स्वेट गड्डी। तो यार यहाँ पर भी नहीं है पुलिस की स्वेट गड्डी। तो जल्दी जल्दी से अपनी स्वेट गड्डी को ढूंढते हैं और जल्दी जल्दी से उसको यहाँ से लेकर जाएंगे, वरना पुलिस आज हमारे पीछे बहुत कुत्तों की तरह पड़ी हुई है। फाइव स्टार लेवल हमारा एक्टिवेट हो चुका है और पुलिस तब तक नहीं मानेगी जब तक हम मर नहीं जाते, यानी हमको पुलिस मार नहीं देती। तो पुलिस की लगता है स्वेट गड्डी हमको आज नहीं मिलने वाली, इसलिए चलो दोस्तों आज यहाँ से कुछ और ही चुरा लेते हैं। और हमको लगता है कि हमको यह टैंक ही आज चुराना पड़ेगा क्योंकि यही सबसे महंगा बिक सकता। तो चलो दोस्तों जल्दी जल्दी से अपने उस टैंक को उठा लेते हैं और फिर इसको यहाँ से लेकर जाएंगे। यार पुलिस वाले हमारे पीछे कुत्तों की तरह पड़े हुए हैं, तो यार इन पुलिस वालों की परवाह हमको नहीं है, क्योंकि यार हमको सिर्फ अपनी स्वेट गड्डी दिखाई दे रही थी। तो यार हमको स्वेट गड्डी आज यहाँ नहीं मिली है। तो चलो इस टैंक को यहाँ से ले जाते हैं और फिर इस टैंक को ही हम आज अपने सिटी में ले जाकर बेचने वाले हैं और देखते हैं कि यह कितने डॉलर का बिकेगा दोस्तों। तो जल्दी जल्दी से अपनी सिटी में एंटर होते हैं और अभी हम एरिया 51 के अंदर हैं, तो पुलिस अभी भी हमारे पीछे लगी हुई है और देखते हैं पुलिस कब तक हमारे पीछे लगी रहती है। तो कोई नहीं, जल्दी जल्दी से यहाँ से निकलते हैं और फिर अपनी सिटी में पहुँचते हैं और फिर इस टैंक को आज हम सिटी के अंदर बेचने वाले हैं और आज हम लोग सिटी के अंदर अमीर बनने वाले हैं, क्योंकि यार इस टैंक को बेचकर हमारे पास बहुत से पैसे आने वाले हैं। तो जल्दी जल्दी से अपनी सिटी का रास्ता देख लेते हैं कि यानी इस टैंक को आज हम शॉर्टकट रास्ते से ले जाने वाले हैं, क्योंकि यार अगर हम लोग उधर एयरपोर्ट के पास से रास्ते से गए तो यार वह रास्ता बहुत ही लंबा है, क्योंकि उस रास्ते से पहुंचने में हमको बहुत टाइम लग जाएगा और पुलिस वाले हमको रास्ते में ही पकड़ सकते हैं। तो इसलिए हम लोग आज इस सीक्रेट लोकेशन से जाने वाले हैं। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं पुलिस के स्टार भी हमारे ऊपर से धीरे धीरे हटने लगे हैं और लगभग अब सभी स्टार हमारे ऊपर से हट गए हैं, यानी अब किसी चीज़ का खतरा नहीं। पुलिस वाले अब सभी ये समझ चुके हैं कि वह बंदा डेड हो चुका है, यानी अगर हम रास्ते से जाते तो पुलिस के यह स्टार हमसे नहीं हटते, तो इसलिए हम लोगों ने यही रास्ता चुना और पुलिस के स्टार भी अब सभी हट चुके हैं। और अब हम इस टैंक को आराम से अपनी सिटी में ले जाकर बेच सकते हैं। तो जल्दी जल्दी से इस टैंक को अपनी कार शॉप पर लेकर चलते हैं। इस टैंक को हम जितनी ज़्यादा अच्छी कंडीशन में रखेंगे यह उतना ही महंगा बिकने वाला है। तो यार इसके अंदर तो गोले भी हैं, तो यार चलो ये दो चार गोले और फायर करते हैं और फिर देखते हैं। यार इसके अंदर तो तगड़े तगड़े गोले हैं, यानी यार आप लोग देख सकते हैं इसके अंदर बहुत ही ज़बरदस्त गोले हैं, यानी यह गोलों की बरसात भी कर रहा है। तो दोस्तों जल्दी जल्दी से हम लोग अपनी कार शॉप पर आई गए हैं और अब इस कार शॉप पर हम इस टैंक को बेच कर देखते हैं कि यह टैंक कितने डॉलर का बिकेगा। तो चलो यार हमारी कार शॉप की लोकेशन आई गई है और अब कार शॉप के अंदर एंटर होते हैं और देखते हैं कि यह कितने डॉलर का बिकेगा। यार सच में मज़ा ही आ जाएगा इस टैंक को बेचकर आज। तो जल्दी जल्दी से हमने अपने टैंक को अंदर ले लिया है कार शॉप के। तो यार चलो इस टैंक को देखते हैं कि यह कितने डॉलर का बिकने वाला है। अभी हमारा टैंक बहुत ही अच्छी हालत में है तो ज़्यादा महंगा बिकना चाहिए। तो यार 221 डॉलर का बिक रहा है, यार सच में कमाल हो गया, मज़ा ही आ गया दोस्तों। तो तो चलो दोस्तों इस टैंक को आज बेच ही देते हैं, क्योंकि यार 221 डॉलर बहुत होते हैं। तो यार यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं इस टैंक के अंदर तरह तरह की चीज़ें चेक हो रही हैं। और चलो यार इस टैंक को 221 डॉलर में बेच लेते हैं। इंडियन रुपए में कन्वर्ट किया जाए तो यह बहुत सारे पैसे हो सकते हैं। और तो यार चलो आज हम सिटी के अमीर आदमी बन जाते हैं इस टैंक को बेचकर। यार हमने 221 डॉलर में अपने टैंक को बेच दिया और हमारे पास पाँच सौ पिचासी डॉलर हो चुके हैं। तो चलो अब यहाँ से एक गड्डी को उठाते हैं और चलते हैं अपने घर। तो दोस्तों अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो यार सच में वीडियो को लाइक ठोको और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करो और हाँ घंटी वाला बटन भी ज़रूर दबा देना यार दोस्त। आज के वीडियो में इतना ही, अगले वीडियो में फिर मिलेंगे। जय हिंद, वंदे मातरम।